हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, I hope so कि आप लोग सब बढ़िया होंगे। तो आज के क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं, यानी कि सॉल्व करने वाले हैं Exercise 1.1 का Question number 6.2 से, राइट। पिछले क्लास में हम लोगों ने 5.1, 5.2, 5.3, 6.1 ये सारा क्वेश्चंस को सॉल्व किया था, जिसमें बेसिकली क्या था कि सेंटेंसेस को कैसे हम लोग इक्वेशन में कन्वर्ट करेंगे। जो हमें सेंटेंस दिया हुआ है, जो हमें प्रॉब्लम सम्स दिया हुआ है, उसको कैसे इक्वेशन में कन्वर्ट करेंगे, ये हमने लास्ट क्लास में सीखा था। सेम वही प्रिंसिपल आज भी फॉलो करेंगे, बट फर्क ये रहेगा, डिफरेंस ये रहेगा कि लास्ट क्लास का जो क्वेश्चन था वो बच्चा वाला क्वेश्चन था, यानी बहुत ही ईजी था। आज के क्लास वाला जो क्वेश्चन रहेगा उसका लेवल थोड़ा सा टफ रहेगा, ठीक है। साथ ही अगर आज जो हम लोग करने वाले हैं उसको अच्छे से आप समझ जाते हो तो Exercise 1.3 में जो क्वेश्चन है, जो कि माध्यमिक के एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है, उसको आप अच्छे से सॉल्व कर पाओगे और आप इजीली 3 मार्क्स पेपर में उठा पाओगे, ठीक है ना। तो एक्साइटेड हो आज के क्लास के लिए? बिल्कुल भैया, स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन हमारा क्या है? क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 2, और क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि one person bought some KG sugar at rupees eighty, if he would get 4 KG more sugar with that money then the price of 1 KG sugar would be less by rupees 1। कहने का मतलब ये है कि कोई एक आदमी है जो बाजार गया है, जाकर कुछ शुगर यानी कुछ चीनी खरीद रहा है, ठीक है। कितने में खरीद रहा है भाई? तो 80 रुपए उसने दुकानदार को दिया, दुकानदार ने उसको कुछ चीनी दिया होगा। अब बोला यह जा रहा है कि अगर दुकानदार ने जिस प्राइस पे उसको चीनी दिया है, अगर वो प्राइस 1 रुपए से कम कर दिया जाए, यानी मान लेते हैं प्राइस आपका 5 रुपए पर किलो हो, तो अगर वो प्राइस 4 रुपए पर किलो कर दिया जाए, यानी किलो में 1 रुपए अगर कम हो जाता है, तो वो जितना भी शुगर खरीद कर लाया है उससे 4 केजी ज्यादा शुगर उससे खरीद सकता है, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन है। इसी चीज को हमें क्या करना होगा, एक Quadratic इक्वेशन में कन्वर्ट करना होगा। इस वाले जो सेंटेंस है इसको हमें एक इक्वेशन में फ्रेम करना होगा। करे फ्रेम? जी भैया, बहुत मजा आएगा। देखो अच्छे से अगर आप देखोगे तो इसमें डेटा जो मिसिंग है वो ये मिसिंग है, यहाँ पे लिखा है सम केजी। हमें ये समझ नहीं आ रहा कि एक्चुअल में वो 80 रुपए में कितना केजी शुगर खरीदा है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि let let price of price of x KG sugar, ठीक है ना, x KG sugar be rupees eighty, यानी कि उसने 80 रुपए में कितना शुगर खरीदा है, तो हमने बोल दिया कि उसने 80 रुपए में एक्स केजी शुगर खरीदा होगा, ठीक है। तो हमें वेरिएबल पहला वाला मिल गया। तो अब यहाँ पे जब हमें ये पता चल गया कि एक्स केजी का प्राइस 80 रुपए है, तो हम लोग एक केजी शुगर का प्राइस निकाल सकते हैं। बिल्कुल, कैसे निकालेंगे? जस्ट इसी तरीके से कि मान लेते हैं आपने 20 पेन खरीदा है, कितने में? 40 रुपए में। तो क्या आप एक पेन का प्राइस निकाल पाओगे? बिल्कुल निकाल पाओगे। कैसे निकालोगे भैया? तो देखो इस तरीके से, एक्स केजी का प्राइस है अगर 80 रुपए, तो 1 केजी का जो प्राइस होगा, 1 केजी का जो प्राइस होगा वो कितना होगा? वो होगा आपका 80 डिवाइडेड बाई एक्स। जस्ट इस तरीके से कि अगर आपने 20 पेन खरीदा है 40 रुपए में, आपने 20 पेन खरीदा है 40 रुपए में, तो एक पेन कितना में आपने खरीदा होगा, 40 डिवाइडेड बाई 20, यानी एक पेन आपने 2 रुपए में खरीदा होगा। एग्जैक्टली इसी तरीके से आपने एक्स केजी शुगर अगर 80 रुपए में खरीदा है तो एक केजी शुगर आपने 80 बाई एक्स में खरीदा होगा। सिंपल है ना? बिल्कुल भैया। अब यहीं पे अगर हम लोग देखें according to question, according to question जो हमारा नेक्स्ट जो चीज बोल रहा है, अगर उसको हम लोग देखें, लेकिन उससे पहले ये 20 वाला ये पेन जो हमने खरीदा है इसको इरेज कर देते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग देखें यहाँ पे, जो कि बेसिकली क्या बता रहा है कि अगर प्राइस आपका एक केजी शुगर का एक रुपया ज्यादा हो जाता, प्राइस अगर एक रुपये ज्यादा हो जाता तो हम लोग 4 केजी और शुगर खरीद सकते, कितने में, 80 रुपए में ही खरीद लेते हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया कि हम लोग x plus four K G sugar खरीद सकते थे कितने में भाई, 80 रुपए में ही, ठीक है ना, 80 रुपए में ही। ये हमारा सेकेंड कंडीशन है, ये हम लोगों का सेकेंड कंडीशन है। सेकेंड कंडीशन का मतलब क्या हो गया, सेकेंड कंडीशन का मतलब ये हो गया कि जब हमारा प्राइस शुगर का एक रुपए कम हो गया है तब क्या हो रहा है, तब ये हो रहा है कि हम लोग 80 रुपए में x plus four K G sugar खरीद पा रहे हैं। सिंपल, समझ में आ रहा है? ओके, आगे बढ़ते हैं। देखो जब x plus four K G आपका 80 रुपए में आ रहा है तो इसका मतलब क्या हो गया, 1 के जी कितने में आएगा भाई, तो 1 के जी शुगर हमारा आ जाएगा 80 डिवाइडेड बाई एक्स प्लस 4 में आ जाएगा, ठीक है। तो ऊपर वाला आपने क्या निकाला, रुपीस एट्टी बाई एक्स, एक के जी शुगर का प्राइस है। दूसरे में आपने क्या निकाला, rupees eighty by x plus four, ये भी एक के जी प्राइस है, एक के जी का प्राइस है शुगर का, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि दोनों केस में, यानी पहले वाले केस में ये वाला जो आप चीज देख रहे हो इस वाले केस में और दूसरे वाले केस में, दोनों में हमने क्या किया कि एक किलो का कितना प्राइस होगा, एक किलो का कितना दाम होगा, हमने वो निकाल लिया, ठीक है, क्लियर है यहाँ पे। अब क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि दोनों टाइम में, यानी फर्स्ट कंडीशन में और सेकंड कंडीशन में जो एक किलो प्राइस का डिफरेंस है वो कितना है, एक रुपए है, ठीक है। और हमने दोनों टाइम में एग्जैक्ट क्या प्राइस होगा शुगर का वो निकाल दिया। तो अगर दोनों के प्राइस को माइनस कर देते हैं, अच्छे से समझना, अगर दोनों के प्राइस को माइनस कर देते हैं तो ओरिजिनल वाला प्राइस और बाद में जो घट के प्राइस आया दोनों को माइनस करेंगे तो कितना का डिफरेंस निकलेगा, एक किलो में एक रुपए का डिफरेंस निकलेगा, राइट। क्योंकि यहाँ पे वो ऑलरेडी लिखा हुआ है कि अगर हम लोगों का एक रुपया प्राइस कम हो जाता ना एक किलो पे, तो हम लोग 4 किलो और शुगर खरीद सकते थे। तो हमने क्या किया, हमने दोनों कंडीशन में ये पता किया कि एक किलो शुगर का कितना प्राइस होगा। जब एक किलो शुगर का प्राइस निकल गया तो अब क्या करेंगे, दोनों प्राइस को जब एक दूसरे से माइनस करेंगे तो हमें ऑलरेडी पता है कि दोनों प्राइस में कितना का डिफरेंस है, तो भाई एक रुपए का डिफरेंस है, समझ रहे हो। तो आगे चलते देखो, अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो हमारा जो 80 डिवाइडेड बाई एक्स है, ये हमारा ओरिजिनल प्राइस था जिसपे आपने चीनी खरीद के घर लाया था।
और ये वो प्राइस है जो अगर होता तो क्या होता, आप चार केजी और शुगर ले आते अपने घर में। और दोनों के प्राइस में डिफरेंस कितना का है, ज्यादा नहीं, बस एक रुपए का डिफरेंस है, ठीक है। तो ये आपका इक्वेशन फ्रेम हो गया। अब इस इक्वेशन को क्या करना होगा, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना होगा और सिंप्लीफाई करके standard form of quadratic equation में लिख देना होगा। तो लिखते हैं इसको, आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, लेकिन हम लोग उससे पहले क्या करते हैं ना, एक नया स्लाइड ले लेते हैं, एक नया स्लाइड ले लेते हैं, ठीक है, ले लिया। अब यहाँ पे हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, 80 इंटू एक्स प्लस फोर, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 80 इंटू एक्स प्लस फोर, यहाँ पे मैंने लिख दिया, ठीक है। इसके अलावा क्या हो जाएगा आपका माइनस, तो मैंने यहाँ पे माइनस लिख दिया। उसके बाद हो जाएगा आपका 80 इंटू एक्स, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया 80 इंटू एक्स। नीचे हम लोग क्या कर रहे थे, नीचे एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, एक्स, एक्स प्लस फोर आएगा, ठीक है। यहाँ पे आप अच्छे से देख लें, एक्स यहाँ पे है ये वाला और ये है एक्स प्लस फोर, एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, x into x plus four आएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें हो गया, पता चल गया, और इधर क्या है हमारा वन है, तो वन को हमने लिख दिया। इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं, ऊपर में क्या आ जाएगा आपका एट्टी एक्स, तो हमने एट्टी एक्स लिखा, प्लस एट फोर या कितना हो जाएगा, आठ दूना सोलह, आठ तिया चौबीस, आठ चौक बत्तीस, यानी तीन सौ बीस हो जाएगा, minus eighty x is equals to, ये x into x plus four जब मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा, x square plus four x, और ये जब आपका राइट हैंड साइड में जाएगा तो ये किसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, वन के साथ, वन के साथ मल्टीप्लाई होकर क्या होगा, जितना है उतना ही रह जाएगा, तो कितना रहेगा, x square plus four x, ठीक है। अब आगे इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं हम लोग। एट्टी एक्स प्लस में है, एट्टी एक्स माइनस में है, तो दोनों कट जाएगा, सिर्फ इधर बचेगा 320 और इधर क्या बच गया हमारा x square plus four x, बस यही बच गया इधर। नेक्स्ट हम लोगों का क्या है भाई, तो x square plus four x को ऐसे ही रहने देते हैं और 320 का जो है साइड वो चेंज कर देते हैं। तो एक साइड अगर वो प्लस में है उसका साइड चेंज करेंगे तो किस में हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। वेल डन, तो इसको माइनस में कर देते हैं, माइनस तीन सौ बीस इज इक्वल्स टू क्या हो गया, जीरो। तो ये वो इक्वेशन है जो आपका ऐसा इक्वेशन है जिसमें क्या पता चल रहा है कि चीनी का जो प्राइस है ना वो कैसे इधर उधर हो रहा है, हम लोगों का एक रुपया इधर उधर होने से कैसे चार केजी चीनी जो है वो बढ़ जा रहा है। अगर इस इक्वेशन को आप सॉल्व करोगे तो हमें x का वैल्यू पता चलेगा, और x का वैल्यू क्या है, x actual में है कि आपका एट्टी रुपीस में कितना आपने चीनी खरीदा था उसी को हमने x माना था। तो यहाँ पे हमें सॉल्व नहीं करना है, यहाँ पे जस्ट हमें इक्वेशन को फ्रेम करना था। आई होप कि आपको समझ में आया हो। एग्जैक्ट सेम तरीके का इक्वेशन रहेगा, बट अगली बार जब हम लोग करेंगे ना नेक्स्ट एक्सरसाइज में ऐसा एग्जैक्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, जहां पे हम लोगों को सॉल्व करना होगा क्वेश्चन को, ठीक है। तो अगर हम लोग सॉल्व करते तो हमें ये पता चल जाता कि अस्सी रुपए में कितना शुगर मिल रहा है। तो ये हो गया पहला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है जो कि 6.3 है क्वेश्चन नंबर, उसमें क्या पूछ रहा है उसको अच्छे से समझते हैं।
ये बोल रहा है कि the distance between two stations is 300 kilometre, यानी दो स्टेशन है आपका, दो स्टेशन मान लेते हैं कि आप जहाँ रहते हो एक स्टेशन वहाँ पे होगा और एक स्टेशन मान लेते हैं कोलकाता में, ठीक है। तो दोनों स्टेशन के बीच का जो गैप है, दोनों स्टेशन के बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना है, वो है 300 किलोमीटर, ठीक है। तो इसको इस तरीके से समझते हैं, आप अपने नानी घर में बैठे हो, वहां पे एक स्टेशन है और आपके दादी घर, इन दोनों के बीच में जो स्टेशन का गैप है वो 300 किलोमीटर है। यानी अगर आपके अपने नानी घर से आपको दादी घर जाना है तो उसके लिए 300 किलोमीटर आपको ट्रैवल करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक ट्रेन जो है वो सेकंड स्टेशन पे जा रहा है पहले स्टेशन से, यानी आपके नानी घर से आपके दादी घर पे एक ट्रेन जा रहा है जो कि 300 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगा with uniform velocity. If the velocity of the train is 5 kilometre per hour more, then the time taken by the train to reach the second station would be lesser by 2 hours. तो आप जब ट्रेन पे बैठे अपने नानी घर से, आपको दादी घर जाने में यानी 300 किलोमीटर दूर जाने में जितना भी टाइम लगा है वो टाइम 2 घंटे कम हो जाता अगर ट्रेन का स्पीड 5 किलोमीटर और बढ़ जाता। यानी कि मान लेते हैं ट्रेन चल रहा होगा 90 किलोमीटर के स्पीड से, बट अगर वही 95 किलोमीटर के स्पीड से चल रहा होता तो आप अपने दादी घर 2 घंटे पहले पहुंच जाते, ठीक है। तो इसी चीज को क्या करना है ना, इसी चीज को हमें इक्वेशन में फ्रेम करना है, Quadratic Equation में। कैसे करेंगे देख लेते हैं। देखो तो अगर इस पूरे क्वेश्चन को आप ध्यान से देखोगे तो आपको क्या समझ में आएगा कि इस पूरे क्वेश्चन में एक चीज मिसिंग है, और वो चीज क्या है, वो चीज है कि स्पीड, यानी एक्चुअल में ट्रेन का स्पीड था कितना और बाद में एक्चुअल में ट्रेन का स्पीड कितना हो गया है, ये समझ में नहीं आ रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे ना कि वेलोसिटी ऑफ ट्रेन क्या करेंगे, एक्स मान लेंगे, यानी कि velocity of train be x, ठीक है, train be x kilometre per hour, x kilometre per hour, यानी कि जो हमारा वेलोसिटी है ट्रेन का इनिशियली उस टाइम क्या होगा, एक्स किलोमीटर पर आवर होगा। अब जब हमने ये मान लिया तो हमें डिस्टेंस क्या पता है भाई, तो डिस्टेंस हमें मालूम है कि डिस्टेंस कुछ नहीं है बल्कि आपका 300 किलोमीटर से दोनों के बीच का डिस्टेंस। यहां तक हमें समझ आ गया, बिल्कुल भैया। अब हम लोग ये पता करते हैं कि जब आपका speed x kilometre per hour है और डिस्टेंस 300 किलोमीटर पर आवर है तो आपके नानी घर से दादी घर जाने में कितना टाइम लग सकता है। तो टाइम कैसे निकालेंगे भैया, टाइम निकालने का सिंपल तरीका है आपका डिस्टेंस बाई स्पीड। तो डिस्टेंस हमारा 300 किलोमीटर है, स्पीड हमारा x kilometre, x kilometre per hour है, तो हमें क्या पता चल गया, टाइम पता चल गया, ठीक है, पहले केस में। अब मान लेते हैं कि जो ट्रेन का ड्राइवर था वो क्या कर दे रहा है, स्पीड को थोड़ा बढ़ा दे रहा है ट्रेन का, है ना, उसको भी जल्दी जाना है, तो वो ट्रेन का स्पीड को बढ़ा दिया। बढ़ाने से क्या हो गया, 5 किलोमीटर स्पीड और बढ़ गया। तो जब बढ़ जाएगा ना, तो बढ़ने के बाद में इसको इरेज करके ना दूसरे कलर, दूसरे कलर से लिखते हैं, तो न्यू स्पीड जो हमारा होगा, न्यू वेलोसिटी जो होगा वो क्या होगा, लिख देते हैं यहाँ पे, new velocity is equals to कितना से बढ़ा है भाई, तो 5 किलोमीटर से बढ़ गया है। पहले x किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चल रहा था, अब x plus 5 kilometre per hour के स्पीड से चलेगा। काफी समझदार हो आप। नेक्स्ट हो गया आपका, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आर। इसके बाद अगर मैं डिस्टेंस देखूं तो क्या डिस्टेंस में कोई चेंजेस आ रहा है, नहीं भैया, डिस्टेंस तो वही है हमारा, डिस्टेंस कहाँ चेंज हुआ है, तो मैं लिख देता हूँ 300 किलोमीटर, डिस्टेंस सेम है।
अब निकालते हैं टाइम, यानी कि जब जो आपका पायलट था उस ट्रेन का, उसने जब रफ्तार को बढ़ा दिया तो अब कितना टाइम लगेगा ये दोनों मतलब ये जो डिस्टेंस है उसको कवर करने में अब कितना टाइम लगेगा, तो अब लगेगा आपका डिस्टेंस डिवाइडेड बाई वेलोसिटी यानी एक्स प्लस फाइव, ये आपका नया टाइम निकल गया, ठीक है। तो अब एकदम ध्यान से सुनना जो मैं बोल रहा हूं। हमने पहले ये पता किया कि जब एक्चुअल में जो स्पीड से ट्रेन चल रहा था उस स्पीड से अगर चला तो कितने टाइम में पहुंच जाएगा। उसके बाद हमने ये पता किया कि अगर ट्रेन का जो पायलट है वो स्पीड बढ़ा देता है तो कितने देर में हम लोग पहुंच जाएंगे। अब क्वेश्चन में अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि आपका अगर ट्रेन का स्पीड बढ़ जाता है तो हम लोग दो घंटा पहले पहुंच जाएंगे, दो घंटा पहले पहुंच जाएंगे, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हो गया कि इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, यानी यहाँ पे जो हमारा टाइम निकला है, यहाँ पे जो हमारा टाइम निकला है और यहाँ पे जो हमारा टाइम निकला है, उन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, दो घंटा है। यानी पहले हम लोग अगर नौ घंटा में पहुंच रहे होते तो बाद में हम लोग सात घंटे में पहुंच जाएंगे, क्यों? क्योंकि स्पीड बढ़ गया। पहले अगर दस घंटे में पहुंच रहे थे तो बाद में आठ घंटे में पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम लोग इन दोनों को माइनस कर दें, यानी पहले जितना टाइम ले रहा था माइनस स्पीड बढ़ाने के बाद जितना टाइम ले रहा है, उन दोनों को माइनस कर दे तो कितना आंसर आएगा, टू आएगा। क्यों? क्योंकि उन दोनों का जो माइनस करने से जो वैल्यू आ रहा है वो टू आ रहा है, इसलिए क्योंकि हमारा स्पीड बढ़ाने से जो डिस्टेंस यानी जो हमारा टाइम ट्रैवलिंग का टाइम है वो दो घंटा कम हो जा रहा था, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं, नया स्लाइड लेके वहां पे जाते हैं और जाने के बाद यहाँ पे लिखते हैं क्या कि इन दोनों को माइनस करते हैं। तो हमारा ज़्यादा टाइम कब लग रहा था, पहले वाले केस में, जो कि कितना था, थ्री हंड्रेड बाई एक्स। इसको अगर माइनस कर देते हैं, जब स्पीड बढ़ गया उस समय हमारा कितना टाइम लग रहा था, उस समय हमारा लग रहा था एक्स प्लस फोर, यही है ना, देख लेते हैं एक बार, एक्स प्लस फाइव है, तो यहाँ पे मैं एक्स प्लस फोर नहीं एक्स प्लस फाइव लिख देता हूँ, एक्स प्लस फाइव, ठीक है। इन दोनों के बीच का गैप कितना है, यानी दोनों में टाइम का डिफरेंस कितना है, दो घंटा, एक में दो घंटा पहले पहुंच जा रहे स्पीड बढ़ाने से, ठीक है, हो गया, बन गया। अब इसको क्या करेंगे, सिंप्लीफाई कर लेंगे। सिंप्लीफाई कर लो आप, यहाँ पे नीचे क्या आ जाएगा, एक्स, एक्स प्लस फाइव ऐसा आ जाएगा, ओके। ऊपर में क्या आ गया, ऊपर में जब मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा आपका three hundred x plus three five जा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन हंड्रेड हो गया, माइनस थ्री हंड्रेड एक्स, ठीक है ना, ओके, इज इक्वल्स टू क्या हो गया, टू हो गया। अब जस्ट एक सिंपल सा काम करना है, क्या काम करना है भैया, सिंपल सा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो कर ले क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, बिल्कुल कर लेते हैं। ये हो गया आपका three hundred x plus fifteen hundred. तो एक काम करता हूँ, थ्री हंड्रेड एक्स नहीं लिखता हूँ, क्यों, क्योंकि देखो plus three hundred x minus three hundred eight का कस कट के जी क्या आएगा, जीरो आ जाएगा, तो सिर्फ पंद्रह सौ लिख देता हूँ, बाकी छोड़ देता हूँ। इज इक्वल्स टू क्या हो गया, ये आपका हो गया एक्स और ब्रैकेट में क्या है एक्स प्लस फाइव, मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, x square plus five x, ठीक है।
तो यहाँ पे मैं सिंपली टू लिखता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ x square plus five x, यानी मैंने कुछ नहीं किया, ये वाला जो यहाँ पे आप देख रहे हो टर्म, इस वाले टर्म को सॉल्व करके मैंने वहाँ पे लिख दिया है, ठीक है, सॉल्व करके। तो नेक्स्ट इसको सिंपली हम लोग क्या कर लेंगे, सिंप्लीफाई कर लेंगे। सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा, ये ये हो गया हमारा फिफ्टीन हंड्रेड, यहाँ पे आपका हो गया टू एक्स स्क्वायर और ये हो गया आपका फाइव टू जा टेन एक्स, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे ना, देखो फिफ्टीन हंड्रेड हमारा जिस साइड है उस साइड क्या है, वो प्लस में है, उसका साइड चेंज कर देंगे तो वो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। तो फटाक से इसका साइड चेंज कर लेते हैं, two x square plus ten x minus fifteen hundred, ठीक है, इज इक्वल्स टू क्या हो गया, जीरो हो गया। और यहाँ पे देखो टू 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 तीनों में आपका टू कॉमन है, यानी टेन जो है उसको भी हम लोग टू से काट देंगे तो फाइव आ जाएगा, फिफ्टीन हंड्रेड भी टू से कटेगा तो सेवन फिफ्टी आ जाएगा, और पहले वाले टर्म में टू है ही है। तो जब टू को कॉमन ले लेंगे तो आपको पता ही है वो टू जो है वो राइट हैंड साइड में जीरो बाई टू होके जीरो बन जाता है। तो हम लोग यहाँ पे कॉमन लिखते नहीं है, बल्कि directly x square plus five x minus seven fifty is equals to zero लिखते हैं, ठीक है। तो ये वो इक्वेशन है जिस इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद आपको ये पता चलेगा, क्या पता चलेगा, देखो एक्स हमने किस चीज को माना था, एक्स हमने माना था वेलोसिटी ऑफ ट्रेन को। तो आपको ये पता चलेगा कि जिस ट्रेन पे आप बैठकर जा रहे थे वो ट्रेन एक्चुअल में किस स्पीड से चल रहा था, ये आप लोगों को पता चल जाएगा, ठीक है। तो इस इक्वेशन को सॉल्व कैसे करते हैं वो हम लोग सीखेंगे जब Exercise 1.2 कर रहे होंगे और फैक्टराइजेशन मेथड सीख रहे होंगे, ठीक है ना। तो मेक श्योर उसके लिए आप चैनल सब्सक्राइब करके रखना, जैसे ही लेक्चर आए नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए और आप उस लेक्चर को देख के ये चीज़ समझो कि कैसे हम लोग इसको सॉल्व करेंगे और कैसे पता लगाएंगे कि उस ट्रेन का एक्चुअल में वेलोसिटी क्या था, ठीक है ना, ट्रेन का वेलोसिटी क्या था ये आपको पता चल जाए। बाय the way lecture आ रहा है कितने बजे भैया, लेक्चर आ रहा है एवरीडे संडे को छोड़कर सिर्फ शाम में सात बजे आ रहा है, ठीक है ना। तो उस समय रेडी रहना आप लोग। ये हो गया हमारा Question number 6.3। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग करने वाले हैं दैट इज 6.4। अब ये क्वेश्चन ना अच्छे से समझना, अच्छे से पढ़ोगे तभी ये क्वेश्चन आपके दिमाग में घुसेगा, वरना कंफ्यूज हो जाओगे इस क्वेश्चन में। कैसे कंफ्यूज होगे देखो अभी आपको समझ में आएगा। देखो ये क्वेश्चन में लिखा है कि a clock seller sold a clock by purchasing it at rupees three three six. तो नॉर्मली अगर इस क्वेश्चन को आप पढ़ोगे तो आपको क्या समझ में आएगा, इस सेंटेंस से हमें यह समझ में आ रहा है कि a clock seller sold a clock by purchasing it at rupees three three six. तो हमें यह समझ में आ रहा है कि वो जो सेलर है उसने घड़ी को तीन सौ छत्तीस रुपए में खरीदा होगा। बट एक्चुअल में इस क्वेश्चन में बोलना ये चाह रहा है ना कि एक सेलर ने एक घड़ी को खरीद कर बेचा, कितने में बेचा, तीन सौ छत्तीस रुपए में बेचा, ठीक है। सेंटेंस को समझो अच्छे से। एक सेलर ने क्लॉक को खरीद कर बेचा कितने में, तीन सौ छत्तीस रुपए में, ये बोलना चाह रहा है। तो जब ये बोलना चाह रहा है तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि जो हमारा सेलिंग प्राइस है, जो हमारा सेलिंग प्राइस है वो आपका है थ्री थ्री सिक्स, ठीक है।
यानी एक क्लॉक सेलर एक क्लॉक को खरीदता है और खरीदने के बाद उसको तीन सौ छत्तीस रुपए में बेच दे रहा है। यही बेसिकली यहाँ पे लिखा हुआ, clock seller sold a clock by purchasing it at rupees three three six, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस हमें पता चल गया। उसके बाद क्या क्वेश्चन है उसको पढ़ते हैं। The amount of his profit percentage is as much as the amount with which he bought the clock, यानी कि कितना परसेंट उसको प्रॉफिट हुआ वो किसके बराबर है, वो बराबर है आपका कि उसने कितने में खरीदा था किस चीज को, उस स्पेसिफिक क्लॉक को। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या हो गया कि यहाँ पे हमें परसेंटेज निकालना होगा। परसेंटेज निकालने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए कि उसने एक्चुअल में खरीदा कितने में था, यानी कॉस्ट प्राइस पता होना चाहिए, तब तो हम लोग पता कर पाएंगे कि प्रॉफिट कितना हुआ। जब ये पता चलेगा कि प्रॉफिट कितना हुआ तब निकाल पाएंगे कि प्रॉफिट परसेंटेज कितना है, ठीक है। तो प्रॉफिट कैसे निकालेंगे, उसके लिए हमें कॉस्ट प्राइस चाहिए होगा, लेकिन कॉस्ट प्राइस तो भैया पूरे क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं है। तो अब क्या करेंगे, अब हम लोग कॉस्ट प्राइस को मान लेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे कि let cost price be rupees X, ठीक है। तो अब हमारे पास दो डेटा है, सेलिंग प्राइस जो कि ऑलरेडी दिया हुआ था क्वेश्चन में कि एक क्लॉक सेलर ने क्या किया, एक घड़ी को बेचा, कितने में बेचा, तीन सौ छत्तीस रुपए में बेचा उसको खरीद कर, ठीक है। उसके बाद हमें यह दिया हुआ है कि कितना उसको प्रॉफिट हुआ, यानी प्रॉफिट परसेंटेज जो है वो किसके बराबर है, वो बराबर है उसने जितने में खरीदा था उसके बराबर, यानी सीपी के बराबर है उसका प्रॉफिट परसेंटेज। एग्जैक्ट इसी चीज को हम लोग इक्वेशन में भी कन्वर्ट करेंगे, बट उसके लिए हमें क्या चाहिए था, कॉस्ट प्राइस चाहिए था कि एक्चुअल में उसने खरीदा कितने में, तभी तो हम लोग निकाल पाएंगे ना कि परसेंटेज कितना परसेंटेज प्रॉफिट हुआ उसको। तो अब अगर आप लोग देखो कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अगर आप देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो हमें क्या समझ आ रहा है कि जो प्रॉफिट परसेंटेज है, तो हम लोग प्रॉफिट कैसे निकालते हैं। प्रॉफिट निकालने का सिंपल तरीका ये होता है कि जो भी आपका सेलिंग प्राइस है, यानी जितने में आपने उसको बेचा है उसको माइनस कर दो कॉस्ट प्राइस से, तो आपका क्या निकल जाएगा, आपका प्रॉफिट निकल जाएगा। एकदम सिंपल है ना। मान लेते हैं आप कोई सामान खरीद रहे हो दस रुपए में, आपने उसको पंद्रह में बेचा, मैंने आपको बोला कितना फायदा हुआ भाई बताओ, तो आप क्या करोगे, आप पंद्रह को दस से माइनस करोगे और बोलोगे भैया पांच रुपए फायदा हुआ है मुझे, ठीक है। तो कैसे निकाला आपने, सिंपली आपने सेलिंग प्राइस को यानी पंद्रह रुपए को कॉस्ट प्राइस से यानी दस रुपए से माइनस कर दिया। एग्जैक्टली हमें क्या करना होगा यहाँ पे परसेंटेज निकालने के लिए, देखो क्या तरीका होता है कि जो आपका प्रॉफिट है, जो आपका प्रॉफिट है उसको डिवाइडेड बाई जितने में आपने खरीदा था, तो खरीदा था कितने में आपने, कॉस्ट प्राइस में, मल्टीप्लाई कर दो उसको हंड्रेड से, तो आपका ये पता चल जाएगा कि आपको कितना परसेंट प्रॉफिट हुआ है। इस केस में अगर मैं बोलूं तो आपको प्रॉफिट पांच रुपए हुआ था क्योंकि आपने पंद्रह में बेचा, बट खरीदा था आपने दस रुपए में, उसको मल्टीप्लाई कर दो आप हंड्रेड से, तो आपको क्या पता चला कि आपको फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट हुआ, करेक्ट। सेम चीज यहाँ पे अप्लाई करेंगे, कैसे देखो यहाँ पे अगर हम लोग क्वेश्चन को पढ़े तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि amount of his profit percentage is as much as the amount with which he bought the clock, यानी उसने जितने में क्लॉक को खरीदा है वही आपका उसका प्रॉफिट परसेंटेज है। तो प्रॉफिट परसेंटेज निकालने का मैंने तरीका आपको बता दिया क्या है, एसपी माइनस सीपी। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ SP minus CP divided by CP यानी कॉस्ट प्राइस इंटू हंड्रेड, ठीक है, is equals to हमारा क्या होता है, is equals to यहाँ पे हमारा क्वेश्चन में दिया हुआ है सीपी, ठीक है। अच्छे से देखो क्या लिखा है, The amount of his profit percentage is as much as the amount with which he bought the clock. यानी कि उसका प्रॉफिट परसेंटेज का जो अमाउंट है वो किसके बराबर है, वो बराबर है उसके जितना में उसने खरीदा था क्लॉक को। तो अगर आप ये वाला इक्वेशन को देखो तो वो इक्वेशन एग्जैक्टली वही चीज दिखा रहा है। एक हमने लेफ्ट हैंड साइड में क्या किया, उसका प्रॉफिट परसेंटेज को रखा और वो कितने के बराबर है, वो बराबर है उसने जितने में क्लॉक खरीदा था, तो इसीलिए हमने राइट हैंड साइड में जितने में उसने क्लॉक खरीदा यानी कॉस्ट प्राइस को रखा। बन गया बिल्कुल। अब इसको क्या करेंगे, वैल्यूज को पुट कर देंगे। सेलिंग प्राइस हमारा क्या है, 336, तो 336 लिख दिया मैंने। माइनस कॉस्ट प्राइस क्या है, एक्स, तो हमने एक्स लिख दिया। डिवाइडेड बाई यहाँ पे कॉस्ट प्राइस क्या है, एक्स इंटू हंड्रेड, ठीक है, is equals to cost price क्या है हमारा, एक्स है। अब इसको हम लोग और सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा और ये 336 जो है ना वो जाएगा इस 100 के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो क्या बन जाएगा 33600 माइनस ये एक्स भी 100 के साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा 100 एक्स इज इक्वल्स टू नीचे वाला एक्स जाएगा और जाके राइट हैंड साइड वाले एक्स के साथ मल्टीप्लाई होगा, मल्टीप्लाई होगा क्या बनाएगा हमारा, एक्स स्क्वायर बनाएगा, ठीक है, बहुत अच्छा। अब इसी चीज को हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं, इस वाले जगह पे कंटिन्यू करते हैं। तो देखो एक्स स्क्वायर को वहीं रहने देते हैं, बाकी जो नंबर्स है ना उसको एक्स स्क्वायर के पास लेके आते हैं। तो अगर मैं माइनस हंड्रेड को एक्स स्क्वायर के पास लेके आऊंगा तो माइनस हंड्रेड का साइड चेंज करना होगा, तो क्या हो जाएगा प्लस हंड्रेड एक्स हो जाएगा। और जो three three six double zero है ना वो पॉजिटिव में है, उसका साइड चेंज करूंगा तो वो क्या हो जाएगा, वो आपका नेगेटिव में हो जाएगा, यानी negative three three six double zero is equals to हमारा क्या हो गया, इज इक्वल्स टू जीरो हो गया, ठीक है। तो ये वो इक्वेशन है जिस इक्वेशन का हमें जरूरत था, यानी ये जो सेंटेंस आपने ऊपर पढ़ा, ऊपर में जो प्रॉब्लम सम्स लिखा हुआ था, उस प्रॉब्लम सम्स का जो इक्वेशन है Quadratic Equation, वो कौन सा है, वो आपने जो यहाँ पे देखा वही वाला, यानी x square plus hundred x minus three three six double zero is equals to zero. अब अगर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमें एक्स का वैल्यू निकलेगा, और एक्स क्या है, एक्स है कॉस्ट प्राइस, यानी कि उसने कितना में घड़ी खरीदा था ये पता चल जाएगा अगर हम लोग एक्स को सॉल्व करेंगे तो। और सॉल्व करेंगे जब हम लोग Exercise 1.2 को करेंगे तब हम लोग इसको सॉल्व करना सीखेंगे कि कैसे इक्वेशन को सॉल्व किया जाता है। तो I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा जो भी क्वेश्चन हम आज हम लोगों ने किया है। बेसिकली तीन क्वेश्चंस को हम लोगों ने किया है, ओके। तीनों क्वेश्चंस में अलग-अलग कॉन्सेप्ट इस्तेमाल हुआ था और मोस्ट प्रोबेबली वो कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में गया हो, नहीं गया है कोई भी कॉन्सेप्ट तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप जाएं जाकर कमेंट करें कि भैया ये वाला चीज़ मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है ना। और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे लोग जो है वो इस वीडियो का फ़ायदा उठा पाए, और सब्सक्राइब करें ताकि सब्सक्राइबर बढ़े, देखने में <laughs> मज़ा आ जाए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। Thank you.